किसानों के आंदोलन के समर्थन में सर्व कर्मचारी संघ एवं सीटू के कार्यकर्ता भी आगे आने लगे हैं। आपको बता दें कि करनाल के कमेटी चौक पर सर्व कर्मचारी संघ एवं सीटू के नेताओं एवं कार्यकर्ताओं द्वारा किसान आंदोलन के समर्थन में सरकार के विरोध में नारेबाजी की गई। किसानों पर किए गए 26 नवंबर के बंद के दौरान अत्याचार की निंदा की गई। कर्मचारी नेताओं ने कहा कि सरकार किसानों की आवाज दबा नहीं सकती, क्योंकि किसान अन्नदाता हैं। किसान पर अश्रु गैस छोड़ना एवं वाटर कैनन से पानी की बौछार छोड़ना निंदनीय है, जिसके विरोध में सर्व कर्मचारी संघ के कर्मचारी आज सड़कों पर हैं। कार्यकर्ताओं ने कहा कि वह किसान आंदोलन का समर्थन करते हैं। इस मौके पर कर्मचारियों ने कमेटी चौक पर इकट्ठे होकर नारेबाजी की एवं किसानों की मांग को जायज बताते हुए सरकार से जल्द से जल्द पूरा करने की बात कही। इस अवसर पर बड़ी संख्या में कर्मचारी मौजूद रहे।
लागू किया।
आपकी मांग क्या है?
आज हमारी मांग है कि दिल्ली के अंदर जो किसान साथी हमारे पहुंचे हैं, सरकार जल्द से जल्द उनसे बात करे और कृषि के तीनों काले कानून जो तीन अध्यादेश हैं उनको रद्द करे और किसानों की बात माने, ताकि इस देश में महंगाई ना बढ़े, लोगों पर बेरोजगारी की मार ना पड़े, आम जनता इससे दुखी ना हो और आने वाले समय में जो कृषि है इसकी तरफ ध्यान दे सरकार, इस पर बढ़ावा दे, क्योंकि आज़ादी के बाद जब कृषि पर हम आत्मनिर्भर हुए तभी जाके इस देश के अंदर आज हम अनाज के मामले में आत्मनिर्भर है। लेकिन ये सरकार उन पूंजीपतियों का हवाले करके इसको जो गांव के अंदर राशन वितरण प्रणाली है, जो गरीब लोगों को डिपो के तहत राशन मिलता है, जब ये सरकार फसलें खरीदेगी नहीं तो उन बीपीएल परिवारों को, उन गरीब परिवारों को राशन कहाँ से देगी? पूंजीपति केवल कमाने के लिए आएगा, कंपनियां केवल कमाने के लिए इस देश में आएंगी, वो समाज सेवा के लिए नहीं आएंगी। इसलिए जो राशन वितरण प्रणाली है वो भी पूरी तरह से ठप होगी और इस देश का जो किसान है, इस देश का जो मजदूर है, वो उन पूंजीपतियों का गुलाम होगा। पहले अंग्रेजों की गुलामी थी, अब ये देश बीजेपी सरकार उन पूंजीपतियों की गुलामी की तरफ इस देश को लेके जा रहा है। इसलिए हमारा आज ये विरोध प्रदर्शन है और इस प्रदर्शन के माध्यम से मांग है कि वो तीनों कृषि कानून रद्द करे और तुरंत प्रभाव से उन किसान साथियों से बातचीत करे।
जिस तरह किसान मजदूर कर्मचारी दुकानदार एकता जिंदाबाद।
आज हमारा जो संगठन है, सर्व कर्मचारी संघ हरियाणा, CITU, Haryana भारतीय खेत मजदूर यूनियन, जनवादी महिला समिति, अपना ज्ञान विज्ञान समिति, रिटायर्ड कर्मचारी संघ और नगरपालिका कर्मचारी संघ, अलग अलग संगठन, सभी संगठन ज्वाइंट रूप से LIC के साथी हमारे बीच में, वो सारे के सारे आज उन जो अत्याचार जो किसानों के ऊपर हुआ उसके लिए सभी कर्मचारियों में रोष है, इसलिए आज हम ये रोष प्रदर्शन कर रहे हैं।
आपका नाम क्या है?
मलकीत सिंह, जिला प्रधान सर्व कर्मचारी संघ हरियाणा।
ये तो
आज के रोज प्रदर्शन इसलिए है कि जो किसानों के ऊपर जो 26 नवंबर को जो किसान गए थे दिल्ली कूच के लिए, उनके ऊपर जो लाठी चार्ज और जो पानी का कैनल जो बौछार की गई है, उसकी घोर निंदा करते हुए आज सर्व कर्मचारी संघ हरियाणा और सीटू की तालमेल कमेटी ने मिलकर ये रोज उनके समर्थन में ये रोज प्रदर्शन किया है। और जो ये अध्यादेश उन्होंने 3 कानून जो लागू किए हैं उसको रद्द कराने के लिए ये किसानों ने और कर्मचारियों ने जो राष्ट्रव्यापी एक दिन की हड़ताल थी, तो उसमें पूरा पूरा हरियाणा प्रदेश और पूरा भारत प्रदेश का जितना भी किसान था सारा का सारा जो आगे पहुंचा है और उन पर जिस तरह से बेरहमी से इस सरकार ने अपनी लाठी चार्ज और बौछारें बरसाई हैं, अब पूरा कर्मचारी इसका विरोध प्रदर्शन करता है और मांग करता है इस मंच के माध्यम से कि सरकार, मोदी सरकार, खट्टर सरकार अपने अध्यादेश जो लागू किए हैं इनको वापस लें, अन्यथा पूरा पूरा हरियाणा प्रदेश का जितना भी कर्मचारी होगा सारा सारा किसानों के समर्थन में उतरने के लिए मजबूर होगा, जिसका खामियाजा इस सरकार को भुगतना पड़ेगा।
अगर किसानों को दिल्ली कूच करने के लिए इस तरह के जो बैरिकेड ना लगाते तो ये प्रदर्शन करने की जरूरत ना पड़ती कहीं ना कहीं।
बिल्कुल सही बात है। अगर ये सरकार किसानों को जो एक अन्नदाता है, जो सबका पालन पोषण आहार है, सबका पेट पालता है, अगर उसके साथ ऐसा व्यवहार सरकार करेगी तो आम जनता भी इसमें कहीं ना कहीं उनके समर्थन में उतरने के लिए मजबूर होगी।
जो बैरिकेड लगाए गए रोकने के लिए किसानों को, वो किसान कहीं ना कहीं आमजन के बैरिकेड थे, जो ट्रक थे वो हैवी व्हीकल भरे हुए थे, कहीं ना कहीं सरकार ने अपने व्हीकल क्यों नहीं लगाए वहाँ?
सरकार ने अपने व्हीकल इसलिए नहीं लगाए क्योंकि सरकार को पता था इसका जो जितना भी भारी नुकसान होगा सरकार को उसका खामियाजा जो है वो आम जनता से ही वसूल करेगी, इसलिए आम जनता के ही ट्रक उन्होंने लगाए गए हैं, अपना कोई भी व्हीकल उन्होंने यूज नहीं किया है। और इसमें कहीं ना कहीं सरकार अपना ही फायदा देख रही है, इसमें आम जनता को जो उन्होंने परेशान किया है, जबकि ऐसी परेशान करने की कोई बात नहीं थी। किसानों को अगर शांतिपूर्वक आंदोलन कर रहे थे, अगर उनको शांतिपूर्वक से दिल्ली कूच के लिए अगर जाना दिया जाता तो आज ये जो भारी जनता है जो परेशान हुई है उसका ये नौबत ना आती। तो हम कहना चाहते हैं कि सरकार इस बात को समझे, अन्यथा इसका भारी ही नुकसान इस सरकार को भुगतना पड़ेगा।
क्या नाम है सर आपका?
इंद्रजीत चनालिया, SKS जिला सचिव।
तस्वीरें देख रहे हैं करनाल की बात की जाए सबसे बिजी रोड रहने वाले पे कहीं ना कहीं रोष प्रदर्शन करते नजर आ रहे हैं। कई संगठन मिले हुए हैं, हरियाणा कर्मचारी संघ है, सर्व कर्मचारी संघ के भी सदस्य है जो कहीं ना कहीं रोष प्रदर्शन करते नजर आ रहे हैं। उनका कहना है कि कहीं ना कहीं जो
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.